नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज अचानक दिल्ली स्थित गुरुद्वारा रकाबगंज साहिब पहुंचे और देश की आन बान की खातिर अपना सर्वोच्च बलिदान करने वाले गुरु तेग बहादुर को श्रद्धांजलि दी। बता दें कि आज गुरु तेग बहादुर की शहीदी दिवस है। दिल्ली की सीमा पर जारी किसान आंदोलन के बीच पीएम का गुरुद्वारा रकाबगंज पहुंचना बहुत अहम माना जा रहा है, क्योंकि आंदोलन में पंजाब और हरियाणा के किसानों की सक्रिय भूमिका है। सूत्रों ने बताया कि जिस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुद्वारा रकाबगंज पहुंचे, उस दौरान कोई भी पुलिस बंदोबस्त नहीं था। उन्होंने लिखा, आज सुबह मुझे ऐतिहासिक गुरुद्वारा रकाबगंज साहिब में मत्था टेकने का सौभाग्य मिला, जहां श्री गुरु तेग बहादुर जी के पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार किया गया था। दुनिया भर के लाखों लोगों की तरह श्री गुरु तेग बहादुर जी के विचार और उनका जीवन मुझे सदैव प्रेरित करता है। साथ ही उन्होंने लिखा, गुरु तेग बहादुर जी की यह विशेष कृपा है कि हमारी सरकार के कार्यकाल के दौरान ही हमें श्री गुरु तेग बहादुर जी के 400वें प्रकाश पर्व को मनाने का अवसर मिल रहा है। आइए इस पावन मौके को ऐतिहासिक बनाएं और श्री गुरु तेग बहादुर जी के आदर्शों को अपने जीवन में अपनाएं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के पश्चिम बंगाल के दो दिवसीय दौरे का आज दूसरा दिन है। वह यहां अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर आए हैं। शाह ने राज्य में एक रैली की, जिसमें सत्ताधारी तृणमूल कांग्रेस के बागी नेता भाजपा में शामिल हो गए। शाह बीरभूम जिले के शांति निकेतन में विश्व भारती विश्वविद्यालय गए, जहां उन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर को श्रद्धांजलि दी और इसके बाद मीडिया से बातचीत की, जिसके बाद तमाम चीजें जैसे श्याम बाती से मुलाकात, इसके अलावा बाउल गायक के परिवार के साथ दोपहर का भोजन और प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ ही अपनी यात्रा खत्म करके दिल्ली के लिए रवाना होंगे। आरएसएस के वरिष्ठ विचारक और संगठन के पहले प्रवक्ता रहे माधव गोविंद वैद्य का शनिवार को नागपुर में निधन हो गया। एमजी वैद्य सत्तानवे साल के थे। उनके निधन पर आरएसएस के सदस्यों में शोक की लहर है। जानकारी के मुताबिक उनका निधन शनिवार दोपहर करीब तीन बजकर पैंतीस मिनट पर नागपुर के एक प्राइवेट अस्पताल में हुआ। वैद्य कोरोना वायरस से संक्रमित हुए थे, लेकिन वो संक्रमण से उबर गए थे। शनिवार दोपहर उन्होंने अंतिम सांस ली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने लिखा, श्री एम जी वैद्य जी एक प्रतिष्ठित लेखक और पत्रकार थे। उन्होंने दशकों तक आरएसएस के व्यापक पैमाने पर योगदान दिया। उन्होंने भाजपा को मजबूत करने के लिए भी काम किया। उनके निधन से दुखी हूं। उनके परिवार और प्रशंसकों के प्रति संवेदना है। ओम शांति।
नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने अचानक कैबिनेट मीटिंग बुलाकर संसद भंग करने का निर्णय लिया है। पीएम केपी शर्मा ओली कैबिनेट की सिफारिश को लेकर राष्ट्रपति के पास पहुंचे थे, जिसमें संसद को भंग करने की बात कही गई। नेपाल के ऊर्जा मंत्री ने बताया कि प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली की ओर से बुलाई गई एक आपातकालीन बैठक में कैबिनेट ने संसद को भंग करने की सिफारिश की। सिफारिश को राष्ट्रपति के पास भेजा गया। बताया यह भी गया कि सत्तारूढ़ नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी ने केपी शर्मा ओली के फैसले का विरोध किया है। बहरहाल नेपाल में यह राजनीतिक घटनाक्रम तब सामने आया है जब हाल ही में नेपाली कांग्रेस ने आरोप लगाया था कि ओली सरकार देश के राजतंत्रवादियों का खुलकर समर्थन कर रही है। भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट में दूसरी पारी में महज 36 रनों के स्कोर पर ऑल आउट हो गई। इसके साथ ही 1974 का 42 रनों का रिकॉर्ड टूट गया। इसके बाद बिशन सिंह बेदी ने दोनों ही पारियों के बारे में बात की। पूर्व भारतीय स्पिनर बिशन सिंह बेदी ने कहा कि वह अलग दिन था जब भारतीय टीम 24 जून 1974 को लंदन में इंग्लैंड के खिलाफ मात्र 42 रन पर ऑल आउट हो गई थी, लेकिन यह एक अलग दिन है जब भारतीय टीम 19 दिसंबर 2020 को ओवल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ केवल 36 रन बनाकर ढेर हो गई। बेदी 42 रन पर ऑल आउट होने वाली टीम का हिस्सा थे। ऑस्ट्रेलियाई सरजमी पर अपनी बेहतरीन गेंदबाजी से भारतीय टीम ने जो विजयी उम्मीदें जगाई थीं, उसे बल्लेबाजों ने तहस-नहस कर दिया। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।